हेलो गाइस, कैसे हो दोस्तों? आज world cup 2023 का 21वां मुकाबला खेले जाने वाला है, जो कि india और new zealand टीम के बीच में खेला जाएगा, जो कि धर्मशाला के मैदान पे मुकाबला होगा। दोपहर को 2 बजे से मुकाबले शुरू हो जाएगा। दोस्तों, इस मुकाबले में हम new zealand की ओर से किन किन प्लेयरों को अपनी मेगा ग्रैंड लीग की टीम में लें और india की ओर से हम किन किन प्लेयरों को अपनी मेगा ग्रैंड लीग की टीम में लें। सात आपको बताऊंगा फिक्स खिलाड़ी और चार आपको बताने वाला हूं ट्रम्प खिलाड़ी, जो आज आपको मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन लेके आ सकते हैं। तो ऐसे आप भी आज मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन लेके आना चाहते हो और आज आप उनचास रुपए से और भाई दो करोड़ रुपए जीतना चाहते हो, दो करोड़ रुपए यहाँ पे कमाना चाहते हो, रैंक वन लेके आना चाहते हो, तो यार इस वीडियो को आप एक लाइक जरूर कर दीजिए। और दोस्तों हाँ, वीडियो को आपको लाइक तो करना ही है, और जिस टीम के साथ खुद दोस्तों मैं खेलूंगा ना टॉस के बाद, वो टीम आपको मिलेगी मेरे Telegram चैनल पे। तो Telegram चैनल पे आपको जाना है और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन जरूर कर लेना है, क्योंकि टॉस के बाद मैं आपको वहीं पर टीम देता हूं मेगा ग्रैंड लीग की और स्मॉल लीग की, बिल्कुल फ्री में। दोस्तों आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब भी कर लो यार फटाफट, क्या जा रहा है सब्सक्राइब करने भाई, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, और भाई लाइक करना तो यार वीडियो को बनता है। तो बस वीडियो बढ़ते आगे, पहले बात कर लेते हैं सबसे पहले pitch report की। दोस्तों ये pitch report क्या कहती है, आपको एक भाषा में, अपनी भाषा में थोड़ा सा मतलब बताता हूँ। दोस्तों ये पिच ऐसी है, यहाँ पर जो स्टार्टिंग में गेंदबाजी कराने के लिए गेंदबाज आते हैं पेसर, उनको यहाँ पे एडवांटेज मिलता है, स्विंग मिलती है और बल्लेबाजों के लिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा मदद रहने वाली है। और जो टीम इस मैच में टॉस जीतेगी वो पहले गेंदबाजी करना पसंद करेगी और जल्दी से जल्दी टीम को ऑल आउट करने की कोशिश करेगी और फिर चेज करना पसंद करेगी। तो गाइस उम्मीद करता हूं आपकी समझ में यहाँ पे pitch report आ गई होगी। दोस्तों इस मैदान पे जो आखिरी के सात वनडे मुकाबले खेले गए हैं, उनमें से तीन वनडे मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं और चार मैच बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। और यही वो कारण है कि यहाँ पे टॉस जीत करके ज़्यादातर टीमें पहले गेंदबाजी करना पसंद करती हैं। एवरेज स्कोर फर्स्ट इनिंग का 230 से लेकर के 270 है। ये दोस्तों आज आपको 250 और 300 के बीच में रन बनते हुए देख सकते हैं। दोनों टीम के पास बड़ा एक बैटिंग ऑर्डर है, एक स्ट्रॉन्ग बैटर बैटिंग ऑर्डर है भाई। यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात, सॉरी हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो तीन है और लोएस्ट स्कोर इस पिच पे बनाया वनडे में 112 रन। सात मैचों में से तीन बार 200 से नीचे यहाँ पे स्कोर हुआ है, जबकि दो बार 200 250 के बीच में स्कोर हुआ है और 250 300 के बीच में एक भी बार स्कोर नहीं हुआ है और दो बार यहाँ पे 300 के पार स्कोर आपको देखने के लिए मिला है पिछले सात मैचों में से दो मैचों में। आज कितना स्कोर बनेगा दोस्तों? आज आपको यहाँ पे 200 और 250 के बीच में या फिर दोस्तों 300 के पार भी आपको स्कोर देखने के लिए आज मिल सकता है। हम किसको लें किसको ना लें आपको बताता हूं, मगर उससे पहले आप देखिए यहाँ पे जो आखिरी के सात वनडे सॉरी चार वनडे मुकाबले हैं, उनका रिकॉर्ड चेक कीजिए, आपके सारे डाउट ऑटोमेटिकली क्लियर होने वाले हैं। फिर india की टीम आती है लास्ट वाले मुकाबले में जो खेला गया था इस मैदान पे 245 रन बनाती है। साउथ अफ्रीका आती है 207 रन बना करके ऑल आउट हो जाती है। इस मैच में पेसर को मिलती है 14 विकेट, स्पिन को यहाँ पे मिलती है मात्र 4 विकेट। ठीक है, तो इस पिच पे स्पिनर को ज़्यादा हेल्प नहीं मिलती है। आगे आपको वीडियो में बताऊंगा स्पिनर के बारे में, स्पेशल रिपोर्ट आपको दिखाऊंगा। इंग्लैंड की टीम आती है, पहले बल्लेबाजी करती है, तीन सौ चौसठ रन बनाती है। बांग्लादेश आती है दो सौ सत्ताईस रन के स्कोर पे ऑल आउट हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे जो पेसर को विकेट मिली है, टोटल बारह विकेट मिली है दोनों इनिंग को मिलाकर के, और स्पिन को यहाँ पे सात विकेट हमें देखने के लिए मिली है। अफगानिस्तान की टीम आती है एक सौ छप्पन रन बनाती है, बांग्लादेश की टीम आती है एक सौ अट्ठावन रन बना देती है। इसमें पेसर को टोटल यहाँ पे विकेट मिली है भाई सात विकेट और स्पिन को यहाँ पे छह विकेट। दोस्तों इस मैच में स्पिन वर्सेस पेस लगभग बराबर रहा था, क्योंकि बांग्लादेश के पास स्पिनर बहुत अच्छे हैं और अफगानिस्तान के पास भी वर्ल्ड क्लास स्पिनर है। इस वजह से आपको स्पिनर ज्यादा डोमिनेट करते हुए नजर आए इस वाले मैच में। उससे पहले देखिए आप, india ने बनाए 112 रन, मात्र 112। श्रीलंका की टीम ने बना दिए भाई 114 रन। इसमें स्पिनर को दोस्तों मात्र दो विकेट मिली है, केवल दो विकेट। और यहाँ पे भाई पेसर गेंदबाज ने निकाली भाई 11 विकेट निकाली पेसर गेंदबाज ने। ओवरऑल देखोगे तो पहली पारी में पेसर ने निकाली है तेईस विकेट, दूसरी पारी में पेसर को यहाँ पे मिली है इक्कीस विकेट। लगभग दोस्तों बराबर विकेट है पेसर और स्पिनर को, केवल यहाँ पे दो विकेट का अंतर है। स्पिनर सॉरी पेसर को यहाँ पे टोटल चौवालीस विकेट मिले भाई दोनों इनिंग को मिलाकर के, जबकि स्पिनर को यहाँ पे मिली है केवल उन्नीस विकेट, जिसमें से चौदह विकेट तो पहली पारी मिली है और मात्र दोस्तों पांच विकेट मिली है दूसरी पारी में गेंदबाजी कराते हुए स्पिनर गेंदबाज को। तो जो टीम दूसरी पारी में गेंदबाजी कराने के लिए आए उसके आप स्पिनर को अवॉइड कर सकते हो, इस बात का ध्यान रखना। दोस्तों दोनों टीमों के बीच में यहां पर आठ मुकाबले खेले गए हैं। दोस्तों ये छह नहीं है, ये दोस्तों आठ है। दोनों टीमों के बीच में कुल मिलाकर के आठ मुकाबले खेले गए हैं और आठ में से तीन मैच अपनी india की टीम ने जीते हैं और पांच मैच यहाँ पे new zealand की टीम ने जीते हैं। india की टीम लास्ट के पांच मैचों में से केवल एक मुकाबला हार कर आ रही है, चार जीत कर आ रही है। तो वही new zealand की टीम यहाँ पे आखिरी के पांच मैचों में से पांच मैच विन करके आ रही है। यानी कि ये मुकाबला दोस्तों कांटे का होने वाला भाई, नंबर वन मुकाबला हुआ आज ये। ये दोस्तों टीम india की playing11 है। पहला आपको बड़ा बदलाव देखने के लिए मिलेगा, छह नंबर पे सूर्यकुमार यादव आज आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं हार्दिक पांड्या की जगह पे। और वहीं शार्दुल ठाकुर की जगह पे आज आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं मोहम्मद शमी। तो आज आपको दो बदलाव देखने के लिए मिल सकते हैं। मैंने अपनी टीम में किस किस को लिया है आपको बताऊंगा, वीडियो के एंड तक आपको सारी बातें बता दूंगा। पहले रिसेंट फॉर्म देखते हैं हम रोहित शर्मा का, अड़तालीस, छियासी, इकतीस और एक सौ इकतीस, बयासी, जीरो, तिरपन, छप्पन। क्या गजब की फॉर्म में चल रहा है। हिटमैन इस, इस वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा रन बनाने वाला नंबर वन बल्लेबाज बन चुका है। मगर दोस्तों सामने वाली टीम के खिलाफ मात्र सैंतीस का एवरेज है। इस मैदान पे तीन मैच खेला है हिटमैन रोहित शर्मा, मात्र बीस रन लगाए, सात का एवरेज है। तो यार अगर आप रिस्क टेकर प्लेयर हो तो भाई आज आप रोहित शर्मा को ड्रॉप करके चल सकते हो। और वहीं शुभमन गिल की बात करें तो यार देखो तिरपन, सोलह, एक सौ छह, चौहत्तर, सत्ताईस, एक सौ इक्कीस, उन्नीस। सामने वाली टीम के खिलाफ भाई इक्यासी का एवरेज है, इक्यासी के एवरेज से बल्लेबाजी करता है शुभमन गिल। हालांकि इस पिच पे बंदा पहली बार खेलेगा। ओवरऑल देखोगे वनडे में तो बाईस वनडे में अड़सठ के एवरेज से बल्लेबाजी की है। तो यार शुभमन गिल मोस्ट इंपोर्टेंट होने वाला है, मस्ट पिक है। आज आप शुभमन गिल को कैप्टन ट्राई कर सकते हो अगर ये टीम पहली बल्लेबाजी करती है तो। और दोस्तों विराट कोहली का रिसेंट फॉर्म देखो, एक सौ तीन, सोलह, पचपन, पिचासी, छप्पन, तीन, एक सौ बाईस, चार। सामने वाली टीम के खिलाफ पन-, इक्यावन के एवरेज से बल्लेबाजी करता है। इस मैदान पे देखो आप तीन मैचों में दो सौ बारह रन है और वही एक सौ छह की एवरेज से बल्लेबाजी करता है किंग कोहली। तो आप कोहली को वीसी या फिर दोस्तों कैप्टन ट्राई कर सकते हो और ये टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो। श्रेयस अय्यर दोस्तों इस मैदान पे एक मुकाबला खेला था, उसमें मात्र नौ रन की इनिंग आई थी। हालांकि दोस्तों सामने वाली टीम के खिलाफ भाई उनहत्तर का सेवेंटी नाइन का एवरेज है। तो आज आप रोहित शर्मा की जगह पे श्रेयस अय्यर को ट्राई कर सकते हो, ये ज्यादा बेटर ऑप्शन मुझे नजर आता है, चाहे वो स्मॉल लीग की टीम हो या फिर दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम हो। हाँ, अगर टीम india बाद में बल्लेबाजी करे तो आप श्रेयस अय्यर को मत लेना मेरे हिसाब से। के एल राहुल का रिसेंट फॉर्म देखो आप, लास्ट मुकाबले में चौंतीस रन नाबाद, उससे पहले उन्नीस रन नाबाद, सत्तानवे रन नाबाद, भाई नाबाद ही नाबाद चल रहा बंदा। उससे पहले छब्बीस, बावन, अट्ठावन रन नाबाद, फिर दोस्तों उन्नीस रन। क्या गजब की फॉर्म है भाई के एल राहुल इंजरी के बाद जब से वापस आया है। न्यूजीलैंड के खिलाफ अड़सठ के एवरेज से बल्लेबाजी करता है, इस मैदान पे पहली बार खेलेगा। सूर्यकुमार यादव, दोस्तों सूर्यकुमार यादव को सब लोग ये कहते थे कि यार सूर्यकुमार यादव वनडे का प्लेयर नहीं है, मगर जिस तरीके से लास्ट के चार पांच मैचों में भाई बल्लेबाजी की है ना भाई, कमर तोड़ दिया गेंदबाजों की। लास्ट मुकाबले में आठ रन, उससे पहले बहत्तर, पचास, छब्बीस, इकसठ, तिरासी। क्या गजब की फॉर्म है भाई सूर्यकुमार यादव। और दोस्तों इस टीम के खिलाफ सूर्यकुमार यादव का बाईस का एवरेज है। और दोस्तों ये बाईस का एवरेज तब का है जब सूर्यकुमार यादव वनडे में फॉर्म में नहीं था बंदा, मगर फिलहाल फॉर्म में आ चुका है। इस बात का थोड़ा दिमाग में रख करके आपको चलना होगा, टीम बनानी होगी। इस मैदान पे हालांकि बंदा पहली बार खेलेगा और भाई बल्लेबाजी पिच है तो यार सूर्यकुमार यादव को रोकना मुश्किल हो जाएगा भाई सामने वाले गेंदबाजों के लिए। जड्डू देखो आप, दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, सॉरी जीरो विकेट, तीन विकेट, पैंतीस रन, जीरो विकेट और तेरह रन, तीन विकेट, दो दो तीन तीन विकेट बंदा निकाल रहा है।
सामने वाली टीम के खिलाफ 40 के एवरेज से बल्लेबाजी भी करता है और 12 मैचों में 8 विकेट भी हैं। इस मैदान पे 21 का एवरेज है बल्लेबाजी से, मगर दोस्तों दो मैचों में इस मैदान पे तीन विकेट भी ले चुका है। तो यार जड्डू को छोड़ना मतलब मौत को दावत देना है भाई, ये समझ लीजिए बस आप। मोहम्मद शमी दोस्तों आज पहला मुकाबला खेलेगा इस वर्ल्ड कप में। हार्दिक पांड्या चोटिल होगा इस वजह से शार्दुल ठाकुर को बाहर निकाला है और मोहम्मद शमी को यहाँ पे खेलने का मौका आज मिल सकता है। लास्ट मुकाबले में एक विकेट, उससे पहले भाई पंजा मार दिया था, पांच विकेट, दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट। यह बंदा कभी फॉर्म से जाता नहीं है भाई, हर सम ऑल टाइम दोस्तों फॉर्म में रहता है। न्यूजीलैंड के खिलाफ बारह मैचों में ऑलमोस्ट दोस्तों पच्चीस विकेट है भाई, लगभग दोस्तों दो विकेट निकालता है। इस मैदान पे दो मैच खेला है और तीन विकेट हैं। क्या गजब की फॉर्म है भाई मोहम्मद शमी, पता नहीं यार इसको क्यों बिठा के रखा है, शार्दुल ठाकुर को क्यों खिलाया जा रहा है, समझ से बाहर है भाई। कुलदीप यादव एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, उससे पहले जीरो विकेट, चार विकेट, पांच विकेट। न्यूजीलैंड के खिलाफ मात्र नौ मुकाबले खेला है बंदा, नौ मैचों में सत्रह विकेट है भाई, डबल विकेट है। हालांकि इस मैदान पे एक मुकाबला खेला था उसमें विकेट लेस गया था। ओवरऑल देखो तो 2023 के अंदर मात्र 20 इनिंग में गेंदबाजी कराई वनडे में और उनतालीस विकेट है। लगभग दोस्तों हर मुकाबले में दो विकेट चटकाता है कुलदीप यादव। बुमराह, बुमराह तो दोस्तों यार इसके बारे में तो बात ही करना बेकार है भाई, आपको आंख बंद करके ले लेना बुमराह को। यहाँ पे देखो आप जीरो सॉरी दो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, बंदा खाली नहीं जाता कभी यार, विकेट ले जाता ही नहीं है कभी भी। इस टीम के खिलाफ देखो ग्यारह मैचों में तेरह विकेट हैं, ये दोस्तों एवरेज है एक, इतना अच्छा नहीं है। इस मैदान पे दो मैचों में एक विकेट है यार, ये भी एवरेज है। तो अगर आप रिस्क टेकर प्लेयर हो तो भाई बुमराह लगातार विकेट चटका रहा है, तो आज हो सकता है बुमराह को ज्यादा विकेट ना मिले, एक विकेट आज मिल सकता है बुमराह को हेड टू हेड और वेन्यू के परफॉर्मेंस को देखते हुए। मोहम्मद सिराज दोस्तों अच्छा है आज, दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, छह विकेट और एक विकेट, ठीक है। न्यूजीलैंड के खिलाफ दो मैचों में पांच विकेट है, इस मैदान पे पहली बार खेलेगा। ओवरऑल देखोगे आप 2023 के अंदर 19 वनडे मुकाबले खेले और भाई ने 35 विकेट निकाल रखे हैं भाई, 19 मैचों में 35 विकेट। ये दोस्तों न्यूजीलैंड की playing11 है। न्यूजीलैंड की playing11 में आपको कोई बदलाव देखने के लिए नहीं मिलेगा। न्यूजीलैंड की टीम लास्ट वाले मुकाबले में जो playing11 थी सेम उसी playing11 के साथ आज भी खेलने वाली है। गाइस सबसे पहले बात करेंगे डेविन कॉनवे के रिसेंट फॉर्म की। यहाँ पे देखो आप 20 रन, उससे पहले 45, 32, एक सौ बावन, अठहत्तर, जीरो, सात, नौ। यानी दोस्तों वर्ल्ड कप में ये बंदा फॉर्म में है। india के खिलाफ भी इसका चौवन का एवरेज है, गजब खेलता बंदा और हिटिंग करके खेलता है। इस मैदान पे हालांकि पहली बार खेलेगा। अब दोस्तों will young देखिए आप, लास्ट वाले मुकाबले में चौवन रन, उससे पहले सत्तर रन, ठीक है। हमने दोस्तों लास्ट वाले मुकाबले में इसको नहीं लिया था और उससे पहले वाले मुकाबले में हमने इसको ट्राई किया था और इस बंदे ने भाई सत्तर रन की इनिंग खेली थी। क्या आज भी चलेगा? तो आज आज चल सकता है, क्योंकि यार ये बल्लेबाजी पिच है और सामने वाली टीम के खिलाफ पहली बार खेलेगा, इस मैदान में पहली बार खेलेगा, मगर इसको ट्राई किया जा सकता है। मगर यार सामने भाई फिर वही बात है यार, मोहम्मद शमी, बुमराह, सिराज तीन तीन अटैक होंगे बहुत तगड़े वाले, तो यार इसको लेके जा सकते हैं।
तो भाई मैं इसको नहीं लूंगा आज। रचिन रविंद्र को ट्राई किया जा सकता है भाई, बत्तीस रन एक विकेट लास्ट वाले मुकाबले में, उससे पहले नौ रन जीरो विकेट, इक्यावन रन एक विकेट, एक सौ तेईस रन भाई एक विकेट। हालांकि सामने वाली टीम के खिलाफ, india के खिलाफ और इस मैदान पहली बार खेलेगा। गाइस आप डेरिल मिचेल का रिसेंट फॉर्म देखो, एक रन नवासी रन, अड़तालीस रन, पच्चीस रन जीरो विकेट, उनसठ रन जीरो विकेट। हालांकि टीम india के खिलाफ इसका मात्र ग्यारह का एवरेज है भाई चार मैचों में, तीन मैचों में मगर दोस्तों पांच विकेट बंदा ही ले चुका है। तो यार विकेट तो भाई ये लेगा कैसे जब गेंदबाजी नहीं करा रहा फिलहाल, तो यार इसको लेने का कोई फायदा नहीं है। मैं इसको आज ड्रॉप करके चलूंगा डेरिल मिचेल को, इस मैदान पे बंदा ये पहली बार खेलेगा। टॉम लेथम को दोस्तों मैं ट्राई करूंगा, मैंने आपसे पहले ही बोला था टॉम लेथम को आज ट्राई करो, मगर जिन लोगों ने ट्राई किया वो एक तरफा जीत गए भाई स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में। तो आज आपसे फिर से बोल रहा हूं टॉम लेथम को आज आप ट्राई जरूर करना। रिसेंट फॉर्म देखो, अड़सठ रन, तिरपन रन, बावन रन, अट्ठावन रन। लास्ट के चार मैचों में बंदे के चार हाफ सेंचुरी हैं, एक भी मैच है फ्लॉप नहीं है। और इस मैदान और india के खिलाफ भी चौवन का एवरेज है भाई का, और इस मैदान पे एक मैच में उन्यासी रन लगाए थे। तो यार टॉम लेथम मस्ट पिक है भाई आज इस मुकाबले में। ग्लेन फिलिप्स दोस्तों टीम india के खिलाफ तीन मैचों में बावन रन है, मात्र सत्रह का एवरेज है बल्ले से। यार गेंदबाजी में अगर एक आध विकेट ये बंदा ले गया तो ठीक है, वरना यार ये खाली जा सकता है आज, आज ये खाली जा सकता है। मैंने लगातार आपसे दो मैचों में बोला था और मैंने भी लिया था, मगर आज आपसे बोल रहा हूं इसको आप मत लेना मेरे हिसाब से, ये खाली जा सकता है आज। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है बंदे का, मगर आज खाली जा सकता है, इस मैदान पे ये बंदा पहली बार खेलेगा। उसके बाद मार्क चैपमैन टीम india के खिलाफ एक मुकाबला खेला, उसमें एक रन, इस मैदान पे पहली बार खेलेगा। रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है भाई की। मिचेल सेंटनर सात रन तीन विकेट एक विकेट, फिर दोस्तों छत्तीस रन पांच विकेट दो विकेट, सोलह रन भाई एक विकेट। india के खिलाफ तेईस के एवरेज से बल्लेबाजी करता है और बीस मैचों में india के खिलाफ मात्र तेरह विकेट है भाई। तो यार मिचेल सेंटनर को भी ड्रॉप करने का मन कर रहा है मेरा आज। इस मैदान पे भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है दोस्तों, विकेट लेस गया था इस मैदान पे बंदा ये, क्योंकि यहाँ पे पेसर को यार एडवांटेज बहुत ज़्यादा मिलता है, स्पिनर को नहीं मिलता है। ये बात मैंने स्टार्टिंग में ही बता दी थी आपको। मैट हेनरी देखो आप, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और भाई दो विकेट। हेड टू हेड में नौ मैचों में पंद्रह विकेट हैं, इस मैदान पे पहली बार खेलेगा। ट्रेंट बोल्ट दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो wicket, zero wicket. Team India के खिलाफ तेरह मैचों में भाई चौबीस विकेट हैं, तो यार ट्रेंट बोल्ट को लेना बनता है। हालांकि इस मैदान पे ट्रेंट बोल्ट पहली बार खेलेगा, तो यहां से दोनों ही मस्ट पिक हैं आपके लिए। अब आया था लॉकी फर्गूसन। दोस्तों ये एक एवरेज परफॉर्मेंस है इसका टीम india के खिलाफ, दस मैचों में नौ विकेट हैं, इस मैदान में पहली बार खेलेगा। हालांकि लास्ट के दो मैचों में छह विकेट ले चुका है, मगर उससे पहले बंदा लगभग एक एक विकेट निकाल रहा था बस केवल, उससे पहले फॉर्म में नहीं था इतना ज्यादा। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं अपनी टीम जो मैंने बनाई है मेगा ग्रैंड लीग की। मैंने दोस्तों पहली बात तो विकेट कीपर में तीनों विकेट कीपर को लिया हुआ है, जिसमें टॉम लेथम है, केएल राहुल है भाई यहाँ पे, और फिर डेविन कॉनवे है। बल्लेबाज मैंने दो लिए बस केवल, वो भी india के शुभमन गिल और विराट कोहली। ऑलराउंडर में रविंद्र जडेजा, सॉरी हाँ रविंद्र जडेजा और दोस्तों रचिन रविंद्र, दोनों भाई रविंद्र है रविंद्र है, ठीक है, मैंने दोनों लिए हुए हैं। गेंदबाजी में मोहम्मद शमी, ट्रेंट बोल्ट, हेनरी और कुलदीप यादव। आज दोस्तों मेरा कप्तान होने वाला भाई शुभमन गिल, उप कप्तान डेविन कॉनवे कर सकते हो। दूसरा बड़ा ऑप्शन विराट कोहली है। उसके बाद भाई आज आप कप्तान कर सकते हो मोहम्मद शमी को, कप्तान या उप कप्तान दोनों जरूर करना। मोहम्मद शमी आज जलवा बिखेर सकता अपना। मगर दोस्तों ये मेरी इनिशियल टीम है, तो उसके बाद मेरी टीम में बहुत सारे बदलाव यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको मिलेगी मेरे Telegram चैनल पे, तो यार Telegram चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Good luck, all the best.